विदान सभा के मौनसूम सत्र के पांचवे दिन सदन में विपक्ष ने जल जीवन मिशन को लेकर सरकार पर घोटाले का आरोप लगाया है महीं भाजपा विधायक ने सारोप को निराधार बताया भाजपा विधायक संजे पाठक ने बताया कि जल जीवन मिशन की शुरवात में जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनी होगी उनके सर्वे में गाउं के कुछ महले छूट गए होंगे और महां तक पानी नहीं पहुँच पाया हमने मांग की है कि दोबारा सर्वे कराकर जो बस्तियां छूट गई है उन्हें जोड दिया जाए उन्होंने कहा जल जीवन मिशन का प्रस्टाचार से कोई संबंध नहीं है लोगों तक पानी नहीं पहुँच पाने का कारण भूमिकत जल की कमी होना भी है लेकिन हम हर संभव प्रयास करेंगे कि हर गाउं हर बस्ती तक पानी पहुंचे तो एक आध्दो मोहले में पानी के लिए हमने यह याग रह कि कि दीपीयार में जो महले किसी गाउं में चूट गया हूं तो उनको वापस सर्वे करके समलेट कर लिया जाए कई जगे ऐसी भी है कि जो शिकायत आगी पानी नहीं होना भी जैनियून कारण इसलिए भी है कि जो बोरिंगे हुई जल्दी वन मिशन के तहट बोरिंग में अपने पास उसके लिए अन्य व्यवस्था क्या कर सकते हैं कि माली जी हमें चार जागे च्छे जागे बुरिंग करा के दिखिए और अंदर अंडर्गरांड वॉटर पानी नहीं मिल रहा है तो आज पास के कोई नदी ऐसी हो क्या कोई टैंक हो पानी का कोई तलाब हो या क पानी तो देना अमदे, अमदे भीवादा मंतिजि जी की बहुत बड़ी महतव कांशी योजना है हर घर को पानी पहुंचाना है चाहे हमें दस कDaTM झोमेटर दूसरे लाना पड़े चाहां मिले वहां से लाओ और हर घर में पानी पहुचाओ जो बॉल्ले बस्ती छूट गया है उस जगह तक भी पाइप लाइन बिचा के पानी को पहुचा के देना यही मांग मैंने आज लेती है आप देख रहे हैं डखल न्यूर